एवरीवन, आई होप आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों। तो हम मार्केट से तो ये नमकीन ला के बहुत बार खाते हैं घर में, तो मैं सोची क्यों ना इसको बहुत आसान तरीके से हम घर में ही बना लें। हमेशा हम मार्केट से ही लेकर क्यों आते हैं और घर में जो बनाते हैं एकदम फ्रेश हम बनाते हैं और फ्रेश हम खाते हैं। तो हम मैं सोची चलिए आप लोगों के साथ, क्योंकि मैं खुद बना के डब्बे में स्टोर करके रख देती हूँ ताकि शाम को चाय वगैरह या हल्की फुल्की भूख हो तो ये नमकीन हम खा सके। अच्छी भी लगती है और हेल्दी भी होती है, घर में बनी हुई एकदम फ्रेश बनी रहती है तो और भी टेस्ट बढ़ जाता है। तो जब इतना आसानी से हम घर में बना सकते हैं तो मार्केट से क्यों लाए। तो आज आप लोगों के साथ मैं ये वीडियो भी शेयर कर ले रही हूँ क्योंकि कल मैंने ही बनाकर अपने डब्बे में स्टोर करके इसे रखा है। तो इसके लिए हमने ले लिया मूँगफली, और मूंगफली तेल गर्म होने के लिए मैंने सादा तेल ही रखा है। उसके अंदर एक छलनी रख दिया, उसमें मूंगफली डालकर हमने अच्छे से मूंगफली को मतलब तल लिया है ताकि अंदर से भी वो अच्छी तरह से पक जाए और एकदम क्रंची हो जाए। पका हुआ तो रहता है, क्रंची हो जाए। और उसके बाद मैंने गोला होता है ना नारियल, सूखी नारियल, उसको भी मैंने स्लाइस स्लाइस काट लिए और उसी छलनी में उसे भी डालकर हमने एकदम अच्छे से हल्का गोल्डन, हल्का पिंकिश जो कलर आता है ना वैसे कर लिया ताकि हमारा खोबरा भी एकदम चटक और क्रंची हो जाए। उसके बाद उसी कढ़ाई में मैंने आलमंड्स भी डाले हैं और कढ़ाई के अंदर हम नहीं डालते इसलिए ना कि वो निकालने में थोड़ा टाइम लग जाता है। एक छलनी डाल दीजिए उस तेल में और आराम से हमारा ये होता चला जाता है, मतलब बहुत ईजिली हो जाता है। अगर आप कढ़ाई में करते हो तो कभी-कभी क्या होता है ना कि जब जलने लगता है तो एक निकालने के टाइम कुछ चीज़ें लास्ट वाली जल जाती हैं। तो हम ऐसे छलनी में जब डालते हैं ना तो बहुत ईज़िली हमारा ये काम हो जाता है और ईज़िली हम निकाल लेते हैं। और उसके बाद मैंने काजू को भी वैसे ही सेक लिया, आपने देखा वो भी हल्का पिंकिश जब हो गया हमारा तो मैंने उसको भी निकाल लिया। उसके बाद मैंने ये पोहा लिए है, ये पतला वाला जो पोहा आता है ना हमारा, वही ऐसे आपके पास जो हो वही आप यूज़ कर लो, पर ये पतला वाला से ज़्यादा अच्छा बनता है और तुरंत हो जाता है। पोहा तो तुरंत हो जाता है, इसके लिए हमें बहुत टाइम नहीं लगता है, बस तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और पोहा हमारा खिल जाता है। उसके बाद मैंने ले लिया एक बड़ा सा कढ़ाई, थोड़ा सा कैमरा हमारा हिल गया था तो आप लोग प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। और उसके अंदर मैंने डाला है सादा तेल और उसके अंदर हमने डाल दिया सरसों और करी पत्ता। उसके बाद हाफ चम्मच के करीब मैंने उसमें डाला है हल्दी। हल्दी जब अच्छे से हमारा हल्दी पक गया और कर, करी पत्ता चटक गया, उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है मुरमुरा, जो बोलते हैं आप लोग मुरमुरा बोलते हैं, हम लोग मुरही बोलते हैं। तो ये मुरमुरा को मैंने डाल दिया और इसे भी हमें एकदम अच्छे से भुनना है। इसमें एक्चुअली भुना हुआ रहता है, लेकिन हम जब तेल में डाल के इसको भून के रखते हैं तो एक अलग क्रंच आ जाता है इसके अंदर और बहुत टेस्टी हो जाता है। और क्योंकि हमें स्टोर भी करना है इसलिए हमें इसे बहुत अच्छे तरीके से भूनना पड़ेगा।
थोड़े पेशेंस के साथ और बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे हम इसे नहीं भूनेंगे, थोड़ा मीडियम फ्लेम पे ही हम भूनेंगे। और ये हमारा मुरमुरा भी भून कर रेडी हो गया। और अब चलते हैं, सबको एक साथ करते हैं। जैसा कि मैं बोलती हूँ, मैं क्वार्टर में रहती हूँ और हमारा स्पेस बहुत कम होता है, इस वजह से मैं एक जगह पे सब कुछ आप लोगों को नहीं दिखा पाती, तो प्लीज़ आप लोग इसको इग्नोर कीजिएगा। और उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने मुरमुरा एक बड़ा सा पतीला में रख लिया। चूड़ा भाजा जो था ना, मैंने जो चूड़ा पहले भाजा था उसको मैंने रख लिया और उसके अंदर मैंने हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक ये मैं डाल रही हूँ। और आप देखिए, क्योंकि आप जैसा तीखा खाते हैं वैसा ही आप इसमें डालिए। और नमक तो ऐसे हल्का ही रहता है, लेकिन आप अपने पसंद से नमक वगैरह डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने एक एक करके जो भून के रखा था ना, और बाद में मैंने करी पत्ता और लाल मिर्च को भी अच्छी तरीके से भून कर मतलब ले लिया, उसे भी थोड़ा तेल में अच्छे से क्रंची क्रंची करके और मैंने इसके अंदर डाल दिया। अभी इसे हल्के हाथों से हमें मिलाना है और अभी इसके अंदर बहुत कुछ और भी मिलाना है, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा तो देख पाइएगा। पहले इन सबको एक साथ हम मिला लेते हैं अच्छी तरीके से, क्योंकि जब हमने मैं इसके अंदर जो नमक और मिर्ची वगैरह डाला है, हल्दी पाउडर, ये सब अच्छे से हमारे एकदम गर्म में ही हमें करना है, ठंडा नहीं होने देना है। और उसके बाद मैं ये चीनी का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप चीनी पाउडर नहीं डालते तो स्किप भी कर सकते हैं, पर चीनी का हल्का सा थोड़ा अगर पाउडर आप डालते ना, बिल्कुल मार्केट जैसा आप लगेगा। जब भी आप इसको खाओगे तो आप सोच नहीं सकते ऐसा कि मैं घर में बनाया हूँ, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आता है। और लास्ट में हम डालेंगे वो मुरमुरा जो हमने भून कर रखा था ना, और मुरमुरा डालने के बाद भी हम थोड़ा मसाला डालेंगे जिससे ये और भी चटपटा और चटाकेदार हो जाए। और इसे हल्के हाथों से हमें मिला लेना ताकि, क्योंकि मुरमुरा में मैंने चीनी नमक, सॉरी नमक मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि मुरमुरा में पहले से नमक रहता है, अगर उसमें नमक थोड़ा डाल देंगे तो वो ज़्यादा ही नमक नमकीन हो जाए। इस वजह से पहले ही मैंने सारे चीज़ों में नमक मिला लिया, उसके बाद मुरमुरा को डाला। लास्ट में मैं डाल रही हूँ इसमें चाट मसाला। और अब इसे हल्के हाथों से हम मिलाएं क्योंकि अभी ये पूरा गर्म है, तो आप लोग अगर हाथ से ना मिला तो चम्मच वगैरह से आप लोग मिला लीजिएगा, क्योंकि इसका ध्यान भी रखना है कि ये गर्म है। और मैं हाथ से इसलिए मिला रही हूँ क्योंकि एक साथ पूरा हो जाए, चम्मच से हम एक पूरे अच्छी तरह से नहीं मिला पाते हैं। और हल्के हाथों से मिलाकर और इसको पूरी ठंडे होने के बाद हम जार में डालेंगे। तो I hope कि वीडियो आप लोगों को अच्छी।